इमोजी पेंट बनाने के लिए हमें कुछ मैटेरिस चाहिए तो पहले हम एक शीट लेंगे उस पे सर्कल्स ड्रॉ करेंगे दो सर्कल्स तो मैंने आप देख सकते हैं मैंने इस पे सर्कल्स ड्रॉ कर लिये हैं अब हम एक कार्डबोर्ड लेंगे और उस पर four circles draw करेंगे जैसे मैं कर रही हूँ तो हमने इस दोनों पर draw कर ली है circles अब हम इने cut करेंगे मैंने paper circles cut कर ली है अब हम cardboard circles cut करेंगे तो जो बच्चे हैं वो circles अपने parents के supervision में ही cut करें क्योंकि बहुत hard है cut करने के लिए तो मैंने सारी cut कर लिए हैं अब हमें एक panel लेंगे तो हमने दो circles ले लिए हैं और अब हमें एक panel लेंगे उसको इस तरह से circle पर draw करेंगे ये circles हमारे holes बरेंगे मैंने circles मैंने draw कर लिया हैं अब हम इने cut करेंगे तो हमने दो circles को cut किया है और दो circles को ऐसे ही रहने दिया है अब हम इने आपस में paste कर देंगे तो मैंने इसे paste कर दिया है जैसा कि आप देख सकते हैं और हम इसे pen के साथ देखेंगे ये perfect है हाँ ये perfect है और अब हम जो हमने paper cut किया था उसे हम इस पर paste कर देंगे हम paper दोनों side paste करेंगे और अब हम paper stripe लेंगे और उसको उसके side side में paste कर देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बीच में जगर शोर दिया है यहाँ पर हमारी pen जाएगी और ये बहुत अच्छी देख रही है अब हम emoji draw करेंगे इस पर तो मैंने emoji draw कर लिया है और मैंने दोनों side draw किया emoji और हम pen पर भी paper paste करेंगे इसके लिए अब हम एक paper stripe लेंगे फिर इसके बाद हम इसे जैसे मैं कर रही हूँ उसे इस पर paste करेंगे है यह बहुत अच्छा दिख रहा है अब हम pen के लिए एक कैप बनाएंगे कैप बनाने के लिए आपको फिर से एक paper strip लेनी होगी और जैसे मैं उस पर रोल कर रही हूँ पैन पे और उसको ऐसे ही paste कर दीजिए कि मैंने paste कर दिया है और कैप के ऊपर भी ताकि pen निकले नहीं और हम इमोजी को भी उपर पेस्ट कर देंगे तो हमारा इमोजी pen बनकर रैडी है और यह बहुत अच्छा दिख रहा है सब्सक्राइब फर मोर एंड थैंक्स